वोटिंग से पहले खुल गई कांग्रेस की पोल। हुड्डा के करीबी कांग्रेसी प्रत्याशी कुलदीप शर्मा ने खुलेआम बताया घोटाले का प्लान। कांग्रेस राज में पर्ची खर्ची पर मिलेंगी नौकरियां। क्या इस खुलासे के बाद Haryana करेगा कांग्रेस के ऊपर भरोसा?
मैंने हुड्डा साहब को पूछा, हुड्डा साहब 10 वर्ष तक आपका प्रदेश के मुखिया रहे हैं, आज Haryana प्रदेश का युवा ये जानना चाहता है 10 सालों में कितनी नौकरी दी, किस आधार के ऊपर दी, भाइयों कितना भ्रष्टाचार होता था, किस प्रकार से चुन चुन करके ऐसे लोगों को नौकरी में लगा दिया जाता था कि गरीब व्यक्ति तक तो वो पहुंच नहीं पहुंचती थी, वो देखता रह जाता था। परंतु भाइयों आज जब इन्होंने अपना ये झूठ का पुलिंदा Haryana में उतारा तो सबसे पहले इनके एक विधायक जो चुनाव लड़ रहा है उसकी प्रतिक्रिया आई, उसने मंच के ऊपर से कहा, एनआईटी का विधायक है जो चुनाव लड़ रहा है नीरज, उसकी रील चल रही है, उसने कहा मंच के ऊपर से कि हुड्डा साहब ने कहा है कि हम 2 लाख नौकरी देंगे और मेरे हिस्से में 2000 आएंगी। भाइयों फिर ये 2014 से पहले जो भ्रष्टाचार चलता था नौकरियों में, जो युवाओं का विश्वास उठ चुका था कि नौकरी पढ़ने से नहीं, नौकरी तो किसी के चक्कर काटने से मिलेगी।
पहले शमशेर सिंह गोगी, बाद में नीरज शर्मा और अब कुलदीप शर्मा। जी हां, जैसे जैसे Haryana में वोटिंग के दिन आ रहे हैं नजदीक, कांग्रेस की पोलपट्टी खुलकर सामने भी आ रही है Haryana की जनता के सामने। जहां पहले लोकसभा चुनाव में देश की जनता के लिए खटाखट के नाम पर थमाया Rahul Gandhi और कांग्रेस ने लॉलीपॉप, तो वहीं दूसरी तरफ अब Haryana में भी दिए जा रहे हैं खर्ची पर्ची के नए नए वादे कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशियों के द्वारा, जिससे आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से कांग्रेस पार्टी के जो तमाम प्रत्याशी हैं आज वो Haryana को ठगने का कर रहे हैं प्रयास कि वोट देगी Haryana की जनता, पर नौकरियां और सुविधाएं तो सिर्फ दी जाएंगी उन लोगों को जो कि खानदान से आते हैं या फिर हैं चाटुकार। जी हां, पहले बता देते हैं हम कि कांग्रेस के प्रत्याशी जो कि भूपेंद्र हुड्डा के काफी ज्यादा करीबी है और इनका इन दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो रहा है, जिस पर ये अपने करीबी, अपने चापलूसों को खर्ची पर्ची पर नौकरियां बांटने की बात कह रहे हैं, यानी कि जो Haryana वोट देगा उसके हाथ खाली रहेंगे और नौकरियां और सुविधाएं उन्हीं लोगों को मिलेंगी जो खानदान, कुनबे और पार्टी से जुड़े हुए हैं। और ये बात जो है वो कही गई है कुलदीप शर्मा से खुद भूपेंद्र हुड्डा के द्वारा। दरअसल सोशल मीडिया पर वायरल हो रही इस वीडियो में चुनाव प्रचार और गांव के लोगों को लुभाने के लिए कुलदीप शर्मा का एक वीडियो सामने आया है, जिस पर वो ये कह रहे हैं कि सरकार बनने के बाद, देखिए क्या-क्या कह रहे हैं कुलदीप शर्मा इस वीडियो में। कुलदीप शर्मा कह रहे हैं कि जो लगे हैं और अपने गांव के लगे हैं, 1700 लोग अपने लगाए हैं। अब हुड्डा साहब ने कहा है कि 2 लाख नौकरियां देंगे, उसमें से थारे गांव का जो हिस्सा है वो ले लेंगे, पर इससे भी ज्यादा यानी कि 30-40% जो है वो और भी पर्ची लेकर आएंगे, क्योंकि विकास यानी कि विकास करना तो हमें बहुत पसंद है। देखिए सरकार बनी नहीं है पर सपने अभी से Congress के प्रत्याशियों ने गांव और देहात की जनता को दिखाने शुरू कर दिए हैं कि हमारी सरकार बनेगी तो बस एक ही गांव का विकास होगा जहां से वो प्रत्याशी आएगा, और इसी तरीके से फिर एक बार वोट बटोरने का काम जो है वो Congress पार्टी के प्रत्याशी करते हुए नजर आ रहे हैं। पर यहां पर पोल पट्टी जो है वो Congress के नेताओं की सामने आ चुकी है कि किस तरीके से ये Congress के नेता जो हैं वो आज सिर्फ और सिर्फ अपनी जेब भरने का काम कर रहे हैं। देखिए इसी के साथ अगर हम बात करें Congress के कई और प्रत्याशियों की, जिनका जिक्र मैंने पहले ही किया है कि नीरज शर्मा और इससे पहले भी एक और विधायक जिनका यानी कि जो शमशेर सिंह गोगी है, Congress के प्रत्याशी हैं, उनका इस कदर बयान सामने आया था कि उन्होंने कहा था कि देखिए हम विकास तो करेंगे पर अपनी जेब भी भरेंगे। और इसी तरीके की बात जो है वो फरीदाबाद एनआईटी के जो प्रत्याशी हैं नीरज शर्मा के द्वारा भी कही गई थी। एक तरफ Congress अपनी पाक साफ छवि दिखाकर Haryana का वोट बटोरने की कोशिश कर रही है, पर वहीं दूसरी तरफ ये तमाम प्रत्याशी जिनके अब ये अलग-अलग प्लान जो है वो निकलकर सामने आ रहे हैं कि सरकार बनने का मतलब ये नहीं कि होगा Haryana का विकास, सिर्फ भरी जाएंगी जेबें और खर्ची पर्ची पर चलाया जाएगा शासन। और इन तमाम चीजों के सामने आने के बाद क्या Haryana करेगा Congress पर भरोसा? क्या ये खर्ची पर्ची का हिसाब जो है वो Haryana अब मांगेगा Congress पार्टी के प्रत्याशियों से। आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ ये पूरा मामला सामने आ चुका है, प्रत्याशियों पर लगातार जो है वो सवाल उठ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ देखिए आज जिस तरीके से कुलदीप शर्मा का ये बयान सामने आया है कि वो अपनी सरकार में खर्ची पर्ची के हिसाब से सिस्टम चलाएंगे, आज खुलकर खुलेआम जो है वो Congress के प्रत्याशी इन तमाम बातों को स्वीकार कर रहे हैं कि सिर्फ रिश्तेदार और को ही नौकरी पर लगवाया जाएगा, क्योंकि हुड्डा साहब की तरफ से ये ऑर्डर दे दिया गया है कि तुम लोग अपने गांव के लोगों को नौकरियों पर लगा सकते हैं। पर देखिए जिस तरीके से ये चीजें निकलकर सामने आ रही हैं, ये Congress के वोट बैंक के लिए काफी ज्यादा घातक साबित होने वाली हैं और इस पर अब लगातार भारतीय जनता पार्टी भी Congress पर हमलावर दिखाई दे रही है। जी हां, BJP ने अब बड़े हमले जो हैं वो कर दिए हैं और मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने खुद इस वीडियो को पोस्ट करते हुए Congress पर हमला बोला है। Congress का अध्याय वाकया, लूटा था लूटेंगे, खर्ची पर्ची से बांटी थी बांटेंगे। ये हैं गन्नौर के प्रत्याशी कुलदीप शर्मा जी। मुझे लगता है जिस प्रकार से टिकट प्रार्थियों से आवेदन के साथ Congress ने बीस हजार रुपए लिए थे, उसी तरीके से टिकट देने के बाद खर्ची पर्ची का ठेका भी इन्हें दे दिया है। और देखिए इसी के साथ मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने जो है ये बड़ा हमला बोला है Congress के ऊपर। तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के आ, जो IT cell के हेड हैं अमित मालविया ने भी इस पूरे मामले पर जो है वो बड़ा हमला बोला है और वो ये कह रहे हैं, पुरानी वीडियो यानी कि नीरज शर्मा की वीडियो शेयर करते हुए उन्होंने भी ये कहा था कि ये है Haryana की Congress की गारंटी, नौकरी के लिए लागू करेंगे हुड्डा का कोटा सिस्टम, पचास वोट पर एक नौकरी की सिफारिश, ये है Congress का असली चेहरा। परंतु Congress ये नहीं जानती कि Haryana में अब युवाओं को नौकरी मेरिट पर चाहिए, बिना खर्ची बिना पर्ची चाहिए। और भाजपा जो है वो 3.0 यानी कि फिर एक बार भारतीय जनता पार्टी जो है वो आ रही है Haryana में। देखिए एक तरफ Congress की पोल पट्टी खुल चुकी है तो वहीं दूसरी तरफ पिछले ही दिनों मुख्यमंत्री नायब सैनी ने इस पूरे मामले को लेकर Congress पर भी बड़ा हमला बोला था और उन्होंने कहा था कि आज Congress के नेताओं की जिस तरीके से वीडियो सामने आ रही हैं, ये फिर एक बार जो है वो खर्ची पर्ची का ठेका देकर फिर एक बार Haryana को बर्बाद करना चाहते हैं। 2014 से पहले जिस तरीके से देश में तमाम चीजें चल रही थी, भ्रष्टाचार चल रहा था, आज कांग्रेस देश को और Haryana को वहीं ले जाना चाहती है। इसी के साथ सुनिए और क्या कह रहे हैं नायब सिंह सैनी।
मैंने हुड्डा साहब को पूछा, हुड्डा साहब 10 वर्ष तक आपका प्रदेश के मुखिया रहे हैं, आज Haryana प्रदेश का युवा ये जानना चाहता है 10 सालों में कितनी नौकरी दी, किस आधार के ऊपर दी, भाइयों कितना भ्रष्टाचार होता था, किस प्रकार से चुन चुन करके ऐसे लोगों को नौकरी में लगा दिया जाता था कि गरीब व्यक्ति तक तो वो पहुंच नहीं पहुंचती थी, वो देखता रह जाता था। परंतु भाइयों आज जब इन्होंने अपना ये झूठ का पुलिंदा Haryana में उतारा तो सबसे पहले इनके एक विधायक जो चुनाव लड़ रहा है उसकी प्रतिक्रिया आई, उसने मंच के ऊपर से कहा, एनआईटी का विधायक है जो चुनाव लड़ रहा है नीरज, उसकी रील चल रही है, उसने कहा मंच के ऊपर से कि हुड्डा साहब ने कहा है कि हम 2 लाख नौकरी देंगे और मेरे हिस्से में 2000 आएंगी। भाइयों फिर ये 2014 से पहले जो भ्रष्टाचार चलता था नौकरियों में, जो युवाओं का विश्वास उठ चुका था कि नौकरी पढ़ने से नहीं, नौकरी तो किसी के चक्कर काटने से मिलेगी, भाइयों उसी दिशा में ये लोग प्रदेश को ले जाना चाहते हैं। भाइयों एक और इनका दूसरा विधायक असम से, वो ये बोलता है मंच से, मंच से ये बोलता है कि हमारी सरकार आ रही है और सबसे पहले तो मैं अपना घर भरूंगा। और फिर कहने लगा, कहा जो मेरे रिश्तेदार मेरे चुनाव में आ रहे हैं फिर उनका घर भरूंगा, बाकी जनता बाहर में जाए, किसी से कोई मतलब नहीं है। भाइयों इनकी सोच, इनका जो कार्य रहा है आज वो हमारे सामने फिर दिखाई दे रहा है। आज Haryana प्रदेश के लोगों ने एक मन बनाया है कि आज Haryana के अंदर तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बड़े मैंडेट के साथ आएगी।
आपने सुना कि मुख्यमंत्री ने कई मामलों को लेकर भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर हमला बोला है और वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस के तमाम तथ्यों को लेकर उस पर हमला बोलते हुए पोल पट्टी भी खोल दी है। जिस तरीके से कांग्रेस बड़ा चढ़ाकर चीजों को पेश करने की कोशिश कर रही है, पर अब सच्चाई सामने आने के बाद कांग्रेस का ग्राफ जो है वो लगातार गिरता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि पब्लिक ओपिनियंस भी लगातार सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।